नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अंसुमन नायक और आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है इंडियन डिफेंस निवज की डिफेंस टॉक स्रीज में जहां पर हम रोज नए-नए डिफेंस अपडेट्स के बारे में बात करते हैं अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को देसरा की देर सारी सुपकाम नहीं तो आज की पहली अपडेट की बारे में बात करते हैं आज की पहली अपडेट अस्तर मार्क टू मिसाइल को लेके हैं तो कल इस पर एक प्रोमोशनल वीडियो इंडियन एरफोर्स की तरफ से रिलीज किया गया था जिसमें आने वाले एरफोर्स टेके अपसर पर इंडियन एरफोर्स की तरफ से वीडियो को रिलीज किया रहा थ और इस पूरे वीडियो में दिखा गया था कि इंडियन एर फोर्स की फॉर्मिशन से लेके आज तक हमने क्या क्या हासिल किया है और लगभग 90 साल पूरा होने के अफसर पर इस वीडियो के रिलीच किया गया था इसी में छोटा सा पार्ट था जिसमें अस्तर माक्टू करता हुआ दिखा गया था अब इसको लेके काफी सारा हाइप अभी क्रियेट हो चुका है क्योंकि यह हमारा नेक्स जेनरेशन वीडियो मिसाइल होने वाला है जिसकी रेंज 160 किलोमेटर से ज्यादा होने वाली और यह मिसाइल चाहने की PL-15 और युनाइटेट स्टेट की MRAM-D मिसाइल को टकर दे सकता है लेकिन अभी जो इसकी प्रोमेशनल वीडियो रिलीच किया गया था इसको लेके लोगों को लगता है कि साइध यह कोई नई वीडियो है और अ इस टेस्ट के बाद इसी साल के एंट तक फिर से अस्तर माक्टो की ट्रायल को करने का PLAN किया गया था जिसमें actual मिसाइल को फायर किया जागा तो जहां तक मुझे लगता है कि यह जो वीडियो अभी रिलीच किया गया था यह पुरानी वीडियो था जिसे अभी कुछ महीने पहले जो अस्तर माक्टो मिसाइल की टेस्ट को किया गया था उसी वीडियो की यहां पर दिखा जा रहा है अब इसमें खास बात यह कि इसमें मिसाइल को एजिक्टर लॉंचर से फायर किया गया था अब अभी तक अस्तर माक्टो और मिसाइल की मारे बात करेंगे तो इसे rail launcher से fire किया जाता है यानि कि जब missile को launch किया आता है तो ये अपने launcher से slide करती हुए आगे बढ़ता है लेकिन अगर ejector launcher के बारे में बात करेंगे तो उसमें सिर्फ इतना फर्क होता है कि इसमें missile को launch करने से पहले missile अपनी launcher से अलग हो जाता है और फिर उसके बाद missile ignite होता है और आगे बढ़ने लगता है अगर हम stealth fire digit के बारे में बात करेंगे तो उनकी internal weapon bay के अंदर missile को fire करने के लिए हमें ऐसे ही rack के जबुरत पढ़ने वाली जिसमें ejector rack को install किया जागा क्योंकि rail launcher से हम लोग internal weapon bay में missile को fire नहीं कर पाएंगे और जो rail launcher होता है उसमें missile launcher में jam होने का भी थोड़ा बहुत खत्रा बनता रहता है और आगे चलके अस्तर mark 2 और mark 3 series के जो दोनों missile होने वाले उन सभी को इसी ejector launcher से fire किया जागा यानि कि इन दोनों को rail launcher से fire नहीं किया जा सकता है तो इस वीडियो में अभी सिर्फ अस्तर mark 2 missile का ही नहीं बलकि हमारी universal ejector launcher का भी टेस्ट किया गया था जो कि आगे चलके हमारी future missile को भी launch करने के लिस्तमाल किया सकता है जिसमें रुद्रम स्रीच की missile भी सामिल होने वाले हैं अगला update Indian Air Force की तरफ से और अभी हम Indian Air Force की सुखोई fleet के बारे में बात करने वाले हैं आप सभी को मैंने कुछ दिन पहले बताया था कि अभी Indian Air Force की तरफ से अपनी सुखोई fleet को अपग्रेड करने का फैसला किया गया था वैसे अभी तक सुखोई को सुखोई स्टेंडर में अपग्रेड करना शुरू कर देना चाहे था लेकिन ये काफी अतक डिले हो चुका लेकिन लगभग 15 दिन पहले ही Indian Air Force की तरफ से बात सामने आ था कि वो अभी सुखोई fleet को फर्दर अपग्रेड करने के लिए अपनी जनरल स्टाफ qualitative requirement को फानलाइच कर रहे थे जिसके बाद इनको आगे चलके अपग्रेड करना शुरू कर दिया जागा अभी recently कल इसको लेकर जो हमारे Air Force के चीप बात कर रहे थे उन्होंने बताया कि यह जो basic requirement था उनको अभी फानलेच किया जा चुका है जिसमें complete list है कि आगे चलके सुखोई को किस तरीके सब्ग्रेड किया जागा वो सभी के सभी Indian system होने वाल है और कोई भी Russian system को इस upgrade में सामिल करने के लिए मना किया गये अभी सुखोई को batch में upgrade करने का प्लान किया जाने कि एक बार में सभी सुखोई को upgrade करने के बदी हम पहले व्याच में 84 सुखोई को अप्रेड करने वाल है और इसमें अभी कम से कम 4-5 साल तक का वक्त लग सकता है। इसके पीछे मेजर कारणी है कि सुखोई में अभी लगने वाली उत्तम मेशा रडार जो कि एक स्केल डव वेरिंट होने वाल है उसको अभी तयार होने में कम से कम 2 साल लग जाएंगे और उसके बाद इसकी टेस्टिंग को कम्प्लीट करने में एक साल और लग सकता है तो तयाएंगे वार जय सिस्टम एक स्केल लेकिन रडार की वयशे इसका जो अभ्ग्रेड प्रोग्राम वें लग भग 2 से 30 साल तक डिलें हो सकता है अगला अबडेट multi roll combat aircraft की tender को लेगे आप सभी जानते हैं कि पिछले 10 सालों से ये tender delay होता हुआ जा रहा है और हमने भी आपको कई बार बता है कि अभी साथ multi roll combat aircraft की tender को आगे बढ़ाना फाइदे का सौधा नहीं होने वाला है क्योंकि इसको अभी final होने के बाद नए fighter jet को इंडेट करने में हमें 2030 तक का वक्त लग जागा यानिकि 2030 के आसपास ने foreign origin 4.5 generation aircraft को Indian Air Force में सामिल करना कोई अकलमंदी की बात नहीं होने वाली क्योंकि तब हमारे पास हमारा खुद का indigenous 4.5 generation fighter मौजूद होगा और हमारी 5th generation fighter almost तैयार हो चुका होगा तो अभी साथ ये बात Indian Air Force की तरफ से भी सोचा जा रहा है क्योंकि अभी तक ये बात बता जा रहा था कि multi-role combat aircraft की टिंडर में सिर्फ 4.5 generation के fighters को इखरीदा जाने वाला था लेकिन अभी पता चला है कि Indian Air Force की तरफ से भी multi-role combat aircraft की टिंडर में 4.5 generation aircraft के अलावा 5 generation aircraft को भी consider किया जा रहा है और ये बात अभी Indian Air Force के चीफ की तरफ से हाली में confirm किया गये कि अभी 5 generation aircraft को भी multi-role combat aircraft की टिंडर में सामिल करने का प्लान किया जा रहा है अगर ये बात सच्छे तो जाईर सी बात है कि इसमें Russian Origin SU 75 सामिल हो सकता है जो कि फिलाल 2026 तक ही तयार होने वाला है और इसके अलावा हो सकता है रश्या की तरफ से अपनी SU 57 को भी भारत को उफर किया जा सकता है और रश्या के लिए बहुती बढ़िया मोका होने वाला जिसमें वो अपनी SU 35 के बदले और मीक 35 के बदले अपनी 5 जनरेशन एक्राप्ट को भारत को उफर कर सकता है जो कि रश्या की हारी हुई बाजी को वापस पलड़ सकता है क्योंकि जाईर सी बात है कि कि तो वो कभी भी अपनी F-35 को भारत को देने वाला नहीं है क्योंकि हम लोग Russian Origin S-400 सिस्टम का इस्तमाल करते है तो अभी Multi-Roll Combat Aircraft के टिंडर में अगर किसी 5 जनरेशन एक्राप्ट को भी इंक्लूड करने का आईरादा रखा था तो इससा सबस्यादा फाइदा रख्या को हने वाला है अगला अपडेट इंडियन नेवी की तरफ से और अभी हम इंडियन नेवी में सामिल होने वाले एक इंडिजनर्स ड्रोन के बारे में बात करने वाले है आप सभी को पता होगा कि कुछ दिन पहले ही वरुना नाम के एक ड्रोन को टेस्ट किया जा रहा था जिसको इंडियन नेवी की तरफ से टेस्ट किया गया था यह ड्रोन सागर डिफेस की तरफ से बना गया था जो कि एक कार्गो ड्रोन है दूसरे सिप में कोई सामान भेजने की जड़ुरत पड़ती है, तो ऐसे में या तो दोनों सिप के बीच को ब्रिज को बनाना पड़ता है, जिसमें दोनों में जहाज टकराने का खत्रा भी बनता रहता है अब इसके अलावा दूसरा ऑप्षिन यह कि हिलिकॉप्टर की मदल से कार्गो को एक सिप से दूसरे सिप में लिया जा सकता है लेकिन यह थोड़ा कॉस्टली पड़ जाते हैं तो इसी का कॉस्ट एफेक्टिव सल्वीशन चार्ज में कवर कर सकता है और लगातार 25-30 मिनिट तक उड़ान भर सकता है पिछली बार जब इसको टेस्ट किया गया था तो इसको एक प्रसेंजर को एक जगा से दूसरे जगा ले जाते हुए दिखा गया था और अभी इसको ओफिशेली नेवी में कमिशन करने का विचा किया जा रहा है तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही मिलता हूँ आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए जाहिन बंदे मातर हूँ